हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे YouTube channel health first में स्वागत है। दोस्तों, आज का ये छोटा सा वीडियो उन सभी भाइयों के लिए हेल्पफुल है जो अभी तक इस कंफ्यूजन में है कि हमें अपने गोल के हिसाब से कितना protein लेना है। protein हमारे मैक्रोन्यूट्रिएंट्स मतलब कार्ब, फैट और protein में से एक बहुत ही जरूरी न्यूट्रिएंट है जो हमारे बॉडी के लिए बहुत जरूरी है। ये हमारे बाल, हड्डियों, मांसपेशियों को बनाता है और हमें एनर्जी देता है। protein की कमी से हमें बहुत से परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, जैसे कि बालों का झड़ना, थकान, कमजोरी, ड्राई स्किन आदि। मैंने इस वीडियो में अपने बॉडी वेट और गोल के हिसाब से कितना protein चाहिए डिटेल में बता रहा हूं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक साधारण स्वस्थ जीवन शैली जैसे कि स्कूल, कॉलेज, ऑफिस जाना या घर पर रहकर थोड़ा बहुत काम कर लेना इत्यादि के लिए आपको 0.8 ग्राम्स ऑफ protein पर किलोग्राम ऑफ बॉडी वेट या 0.36 ग्राम्स पर पाउंड की जरूरत है। उदाहरण के लिए अगर आपका वजन 60 किलो है तो आपको 60 गुणा 0.8 बराबर 48 ग्राम protein की जरूरत है। दोस्तों, मसल बिल्ड करने के लिए मतलब मसल के साइज को बढ़ाने के लिए हमें कैलोरी सरप्लस डाइट को फॉलो करना पड़ता है, जिससे हम हैवी वेट लिफ्ट कर पाते हैं। इसलिए बल्किंग पीरियड में हमारी बॉडी को सही मात्रा में protein देना बेहद जरूरी होता है, ताकि हमारी बॉडी ब्रेक हुए मसल्स को तेजी से रिपेयर कर सके और नया मसल बना सके। मसल बिल्ड करने के लिए हमें 0.8 से लेकर 1 ग्राम protein पर पाउंड तक लेना चाहिए। आप 0.8 ग्राम protein पर पाउंड लेकर अच्छा खासा मसल मास गेन कर सकते हैं, लेकिन जो भाई को वर्कआउट करते हुए काफी टाइम हो गया हो तो वह जरूरत पड़ने पर एक ग्राम protein पर पाउंड तक ले सकता है। दोस्तों, कटिंग यानी फैट लॉस करते टाइम हम अपनी डाइट को कम कर देते हैं, जिससे हमारी बॉडी का एक्स्ट्रा फैट कम होने लगता है, लेकिन मसल लॉस ना हो जाए और इसके साथ ही फैट लॉस करते टाइम मसल भी थोड़ा बहुत गेन होता रहे। इसके लिए हमें 2 से लेकर 2.2 ग्राम protein पर किलोग्राम लेना चाहिए। अगर मैं इसे पाउंड में कन्वर्ट करूं तो आपको लगभग 0.9 से लेकर 1 ग्राम protein पर पाउंड तक लेना चाहिए।